चुनाब का समय है और इस कार्चकरम में मिलन समारों में हम लोग यहां उपश्टित हुए है मैं आपके बीच में एक संदेश लेके आया हूँ साथियो ये देश गुलाम था अंग्रेज का सासन था और आपके और हमारे पुरवज ने मिलकर इस देश के लिए पढ़े 200 साल तक लराई लरा हजारों लाखों के संख्या में हमारे पुरवज ने बनिदान दिया तब जाके ये देश आजाद हुआ जब देश आजाद हुआ तो बाबा साब भीमरा अंबेटकर ने हमारे लिए एक समिधान मना के दिया जिसमें पहले राजा के घर में बच्चा जन्म लेता था वही राजा बनता था लेकिन बाबा साब ने कहा कि नहीं अब इस देश का राजा रानी के कोक से बच्चा जन्म लेगा वो राजा नहीं बनेगा इस देश का राजा वो बनेगा जिसके पास भोट होगा वो भेक्ति राजा होगा और बाबा साब ने हमें एक समिधान बना के दिया हमें अरे देश के लिए एक लोग तंद्र दिये और साथियो हमारा देश अजादी के 77 साल बीद गया लेकिन आज हमारा देश जो हमारे पुरबच का जो सपना था कहीं न कहीं कुछ लोगों ने इसको गुम्रा करके आज कहीं न कहीं हमारे पुरबच का सपना को चखना चूर करने में लगा हुआ है इस देश को लोग तंत्र से हटा कर राज तंत्र में लाना चारा है सातियो इस देश के समिधान को बदलने का कोसिस किया जा रहा है आज समिधान के दम पे आज गरी पिछ़़ा आज मल्ला का बेटा भी आपके सामने में अपनी बात रखने का हैस्यत रखता है ये किस के कारण ये समिधान के कारण लेकिन कुछ लोग जो है नागपूर में डिसीजन होता है और नागपूर के आसारे पे देश में समिधान को बदलने की सोच रखते है सातियो आज बताईए देश किस जगह पे पहुँच रहा है आज बताईए देश में दो-दो मुखमंतरी को जेल में डाल दिया गया क्या ये लोग तंत्र है ये लोग तंत्र नहीं है सातियो आज इतने भी सरकारी स्थांस्ता है अपने जेब में रख लिया है किसी को बोलने की आजादी नहीं है क्या ये लोकतंत्र है आज देश में हजारो लाखो करोर रुपिया देश के जनता का खर्च हो रहा है चुनाब पे इसलिए कि दनता मालिक है और जनता जिसको चाहेंगे उनको बैठाएंगे लेकिन आज क्या हो रहा है हर चीज को अपने कंट्रोल में लिया जा रहा है आज द हास करके मोदी जी कि मुकेशानी का पार्टी को समाप्त कर दे लेकिन हमने बहुत महिनत किया लेकिन हमारी पार्टी को रेजिस्टेशन नहीं कैंसल कर पाया हमने उसके लिए काम किया इस देश में 927 पार्टी को रेजिस्टेशन कैंसल करवा दिया ये मोदी जी के सरकार न तो साथियों हम सब को मिल कर लड़ाई लरना परेगा संघर्ष करना परेगा जैसे हमारी पुरवज ने संघर्ष किया उससे हम सब को संघर्ष करना परेगा आज हमें खुसी है कि आज हम ऐसे सत्ति के सामने में लड़ाई लर रहे है जो आज गरीब पिछा लोगों को सपना को अपने पैरे तोरे कुचल रहा है क्या बोले थे मोधी जी कि हम पे एक बार भरोसा किजिए हमको लाईए हम अच्छा दिन लाएंगे क्या आप लोगों अच्छा दिन मिला है आज बताईए ना पाँच किलो चाबल देना ये हमारे लिए अच्छा दिन है आज हमारे बच्चे नोकरी के लिए तलग तलग के भटक रहें दूसरे राज में नोकरी करने के लिए आठ हजार के नोकरी के लिए मजबूर है आज हमारे लोगों को नोकरी नहीं मिल रहा है तो इसले सातियों, आज कही न कही हमें लराई लरना हैं। आज मोदी जी देख रहे हैं? गाउ में कहावत हैं। गाउ में कोई अमिर घर के परिवार के लोग होते हैं, काम धंदा करते नहीं हैं, अब बापदादा का जमिन बेच बेच कर खाते हैं। तो गहां में कहना है कि आरे बाब दादा को जमिन भेज को फुटानी क्यों कर दे हो। आज का सरकार वही है। हमारे सरकारी संपती को बेच-बेच कर और देश को कहरे कि देश आगे बर रहा है। देश पे पहले जो कर्ज था उससे चार गुना ज़्यादा कर्ज हो गया और कहे रहें कि देश बिकास कर रहा है आज देश के लोगों को सिर्फ पांच किलो चाबल के लिए लाइन पे लगा दिया है और अब बताइए अभी दस दिन पहले दुनिया के सूची में से हमें बिक आपने देखा ना एक गरीब मच्वारा का बेटा संघर्स किया नो सोर ब्या महिने पे जाके बंबई जैसे सार में मैं नोकरी किया था और वहां पे महनत के दम पर अपने काम्याभी का जहंडा गारा फिर मैंने देखा कि हमारे लोग लोग चांद पे घर बनाने के लिए सोच बिख का रहा हूं जब हमारे लोगों ने हमें अपना नेता माना तब आपन देखा चार विधायक बनाया अपने धंपर л॥े बिहार में मंत्री बना हमारे सघ्योग से बिहार में सरकार अगर हम सम्मर्थान नहीं देते तो नितीज कुमार जी का सरकार नहीं बनता अब भीहार ममुख मंत्री नितीज जी नहीं बनते आज हमारे दम पे सरकार बना लेकिन वो क्या किया वो देखा कि एक मला का बेटा मचले मानने वाले का बेटा मालिक बन गया चार बिधायक बना लिया मंत्री बना हु कर दो हमारे पास एक ही भिकलप है संगल्स करना उसको मुझसे तक नई तकलीफ है उनको निसास समाज से तकलीफ है उन्होंενे देखा कि मके lançनी के नेत department में निसास समाज आगे निकल जाएगा जैसे हमारे आदानिय स्री लालू परसाजी के नित्रुत में पुरे बिहार के गरीब पिछरा दलित सभी लोगों ने अपने पैर पे खरा होने का काम किया उसी तरीके से देखा कि एक मल्ला का बेटा बहुत तेजी से काम कर रहा है इसको रोको और वो हमको गुलाम बनाने का कोसिस कर रहा है आज बताइए हमारी लडाई है कि जब दिल्ली में निसात को आरक्षन मिल रहा है जब बंगाल में निसात समाज के सभी उप जाती चाहे हो बिंद हो बिलदार हो नुनिया हो मला हो चाहे हो तीयर हो बनपर हो केवट हो सभी को आरक्षन मिल रहा है और इसके लिए हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं कई बार मोधी जी ने वादा किया कि हम आपका काम करेंगे हम आरक्षा लागू करेंगे जब उसका समय निकल जाता है तो भूल जाता कि मल्ला का बेटा कौन हो तुम तुमारा समस्या क्या है ताज देश के परधान मंत्री क सबस्वाइब है कर दो कि नाम पह्ते देश के दिलाने के लिए हर जाता के लोग नफरत की राजनीत नीक कर रहा है आज जब कि उनको जोरने की समय है लेकिन यहाँ पे तोरने की बात करता है जब भी भी समाज में जो भी तोरने की बात करे वो आपका कभी नहीं हो सकता है सिर्फ वो अपने स्वार्थ की राजनीत कर रहा साथियो आज इसलिए मैं लड़ाई लड़ने के लिए मैदान में आया हूँ साथियों, हमें खुसी है, इसलिए अगर आप लोग भी अगर देश चाहते हैं कि समाज में बदलाव आए, गरीब को नोकरी मिले, समाजी के न्याई मजगूत हो, तो आप लोगों को इंडिया गटबंदन के साथ मजगूती से खाणा होने के आप सकता सातियों, इंडिया गटबंदन के साथ होना आए, जीता जाता उधारन ले लिजिए, आप जब आपने देखा, 2022 में, जब नितीज कुमार जी, मोधी जी को छोड़ कर, और तेजिस्वी परसाद यादर जी के साथ सरकार बनाए तो क्या फाइदा मिला? कई लाख युवा को नोकरी मिला, समाजी किन्याय मजगूत होने के लिए जाती का जर्गना हुआ, और जाती का जर्गना हुआ, तो पिछरा, OBC, तमाम, जलीत, भाई, सब का आरक्षन का दैरा बरहा, आप कल्पना कर्ज कीजिए, अगर भाजपा क सरकार होता, तो क्या आरक्षन में बरोतरी होता? बताइए, भाजपा के सरकार होता, तो क्या आरक्षन में बरोतरी होता? नहीं होता, क्योंकि वो सरकार लालू परसाजी के विचार पे चलता था, इसलिए आरक्षन में बरोतरी हुआ, साथियो, इसलिए आरक्षन में बरोत तो बता दे कि कब आपने नोकरी कितना बरे संख्या में दिया नहीं दिया जबी भी बिहार में तरक्की होगा गरीब पिछला का आंग का आशू पोचा जाएगा तो भाजपा बाले आके अरंगा डालने का काम करेगा साथियो अरंगा डालने का काम करेगा तिसलिए हम लोगो को भाजपा को विहार से बाहर रखना है असाती हो आज भाजपा मजगूत होता है तो नागपुर मजगूत होता है, गुजरात मजगूत होता है लिकिर बिहार वही का वही रहता है हम सब का करतब बनता है कि हम लोग एक साथ होकर मजगुती से हम अपने बिहार के बारे में सोचेंगे और हमने तो निर्ने ले लिया है कि आने वाला समय में अभी तो हम मजगुती से 40 के 40 सिट जितेंगे और आने वाला समय में श्री तेज़े स्वी परसाद याजब जी के नित्रुत में अपना सरकार बनाएंगे साथियो अब भिहयार में जो नोक्री देने का सिलसिला चालू हुआ था वो आने वाला समय में उससे भी बरे संख्या में नोक्री हम लोग मिलकर देने का काम करेंगे साथियो इसलिए साथियो इस चंपारन के धर्ती पर तीन लोग सबा सीट है एक राष्टी जनता दल्ज की पार्टी बालमी की नगर लरेंगे और बेतियासे कॉंग्रेस पार्टी है और मुतियारी से ब्याइपी पार्टी का परत्यासी वहाँ पे आएगे साथियो और आप सब मजगुती से सारे 40 के 40 लोग सबा सीट मजगुती से जिताने का काम किजेगा तब आने वाला समय में गरीब का कल्यान होगा साथियो बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ मजग में उपस्ति सारे नेता को बहुत बहुत धन्यवाद और सभा में भरे संख्या में उपस्ति सभी नेतागन को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ चुनाग के समय में फिर से मैं आप लोगों के बीच में आँगा और पार्टी के एक नेता आपने संकल्प लिया था हाथ में गंगा जल लेके मा गंगा को समगत खाया था कि आने वाले समय में अपने बच्चे के भविस के लिए लड़ाय लड़ेंगे वो संकल्प को याद रखिएगा एक एक गाँ में जाईएगा एक एक टोला में जाईएगा अब सभी को याद इलाकर अपने महा गटवंदन इडिया गटवंदन के पत्च में पूरे बिहार में मजगूती से खरा होकर भोट गिराने का काम किजेगा बहुत बहुत प्रादी को